Hello friends, welcome to our channel crypto with Vishal. US का crypto बिल जो है गाइस फाइनली वो नाइट में आ गया था। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो मैं आपको बताना चाहूँगा, अच्छी चीज़ें वहाँ से निकल के आई हैं। और आज के वीडियो में कई लोग जो कमेंट करते हैं कि यार आप खाली नेगेटिव न्यूज़ ही बताते हो, आज मुझे लगता है वीडियो अगर आप पूरा देखेंगे तो आपको यही लगेगा नहीं यार आज कोई नेगेटिव न्यूज़ नहीं है, आज खाली अच्छी न्यूज़ है जो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। सबसे पहले गाइस एक बार मार्केट पे चलते हैं, क्या चल रहा है वो बात करते हैं, उसके बाद जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं वो देखते हैं। तो fear and greed index extreme fear में ही है, 17 में है। 17 में आने के पीछे का भी मैं आपको यहाँ पे रीजन बताऊंगा क्या है। जबकि मार्केट के बारे में अगर आप बात करेंगे तो उतना बड़ा पंप नहीं है, 2.35 का मार्केट अप है, लेकिन फियर एंड ग्रीड इंडेक्स का 17 में अच्छा सा दिखने के पीछे का एक रीजन है जो भी हम बात करते हैं। करंट bitcoin, bitcoin का प्राइस अभी का इस वीडियो में बना रहा हूं ये है 30,422। और एक इंपॉर्टेंट चीज जो सामने चार्ट में आपको दिख रही है, अगर आप देखेंगे ना, हम लोग इधर गए, एक शार्प डंप आया हमारा, हम लोग एक फेज में चलने लगे, फिर एक पंप हुआ, फिर एक डंप हुआ, फिर अभी हम लोग ऊपर की तरफ चल रहे हैं। ये पूरे का पूरा अगर आप देखेंगे ना तो ये स्क्रिप्टेड टाइप लग रहा है। नीचे एक साइड में मूव किया, ऊपर, फिर नीचे। और अगर हम लोग थोड़ा सा लॉन्ग रन पे देखें तो कल भी मैंने आप लोगों को बताया था, कल के वीडियो में हम लोगों ने यही जगह पे डिस्कस करा था सारा, और एग्जैक्ट वही है। ये ट्रेंड लाइन थी हमारी जहां पे हमें उम्मीद थी रेजिस्टेंस मिलेगा, और अगर आप देखें लगभग इसी के पास में अभी तक हमें यहाँ पे ये, और ये एक चीज़ है कि ये, ये वन डे की कैंडल है, छोटे टाइम फ्रेम की नहीं है, तो यहाँ पे हमें बराबर जगह पे रेजिस्टेंस जो है उसी एरिया में यहाँ पे मिल रहा है। और अब जो एक इंपॉर्टेंट एरिया था उसके भी हम लोग थोड़ा नीचे की तरफ यहाँ पे ट्रेड कर रहे हैं। तो ये लेवल एक बार हमारा ब्रेक होता है 31,144 का और ऊपर जाए और ये ट्रेंड लाइन अगर ब्रेक हो तो अच्छा जो हमें है रिजल्ट यहाँ पे देखने को मिल सकता है। अगर देखें तो ये कोशिश भी हुई ट्रेंड लाइन ब्रेक होने की, पर हम लोग यहाँ पे नीचे की तरफ आए और 29 को टच करा और कर, और अगर आप एक दिन पहले की कैंडल देखेंगे तो और ज़्यादा माहौल ख़राब थे, पर सडनली एक स्पाइक है और इसके बाद हम लोग ऊपर की तरफ यहाँ पे गए हैं। और ये जो इंपॉर्टेंट चीज़ है ना, ये इसका आंसर आपको मिलेगा यहाँ पे, यानी कि अगर आप crypto क्वांट में जाएं तो यहाँ मिलेगा। यहाँ पे अगर आप एक चीज़ देखें, ये एक अगर आप देखेंगे ना तो आपको काफ़ी कुछ इस चीज़ से समझ में आएगा। जो मैं आपको अभी डेटा दिखा रहा हूँ गाइज, ये नेट फ्लो का डेटा है, ये इनफ्लो आउटफ्लो नहीं है, नेट फ्लो है। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो करीब करीब छत्तीस हजार, thirty six thousand B T C, thirty six thousand one twenty one B T C exchanges से आउट हुए हैं, मतलब एक्सचेंजेस से उठा के लेके गए हैं। और वही कहीं ना कहीं ना इस चीज़ के पीछे का रीज़न था कि मार्केट को लाया गया इस एरिया पे और उसके बाद बाइंग करी गई यहाँ पे। तो अगर आप देखेंगे ना तो पूरे का पूरा वेल मैनिपुलेशन है यहाँ पे चल रहा है कि बड़े नंबर पे बाइंग चल रही है। छत्तीस हज़ार बीटीसी बड़ा नंबर होता है। अगर हम लोग देखें तो हमारा करीब चार पाँच दिन के एक इनफ्लो का जो डेटा होता है वो छत्तीस हज़ार होता है, जो यहाँ पे नेट फ्लो टोटल का टोटल हुआ है। तो पूरे का पूरा वेल का मैनिपुलेशन यहाँ पे चल रहा था और वो चल भी क्यों रहा था, वो इस चीज़ के लिए यहाँ पे चल रहा था। जो बिल था वो फाइनली आया है, crypto फ्रेंडली बिल आया है यहाँ पे। मार्केट में जिस तरीके से मूवमेंट होना चाहिए था वो नहीं हुआ, लेकिन इस बिल का एक बहुत बहुत पॉजिटिव सिग्निफिकेंस है। वो क्या है वो भी मैं आपको यहाँ पे क्लियर करता हूँ। तो ये बिल में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो मैंने आपको यहाँ निकाले हैं, जो मैंने मेरे यहाँ पे नोट डाउन करे हुए हैं, वो मैं आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है वो पहली चीज़ बताता हूँ। तो पहली चीज़ अगर आप देखेंगे तो ये जो बिल है, इसको जो बिल लेके आई थी, दो सेनेटर हैं जिन्होंने यहाँ पे प्रेजेंट किया। इसमें से जो एक सेनेटर है आप उनको देख रहे हैं यहाँ पे, सेंथिया इनका नाम है। तो इनके बारे में ये चीज़ है कि जो इन्होंने अपना 2022 का फाइनेंशियल डिक्लेरेशन दिया था, उसके अंदर इनके पास लगभग डेढ़ लाख डॉलर से साढ़े तीन लाख डॉलर तक के bitcoin है। क्लियर कट है कि हमारी तरह हिसाब नहीं चल रहा है कि crypto से कोई लेना देना नहीं है, वो बिल यहाँ पे प्रेजेंट करते हैं। तो यही मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, इंडिया में दिक्कत इस चीज़ की आती है कि हमारे वहाँ पे crypto का बिल वो कर रहे हैं जो इंटरेस्टेड नहीं है उसके लिए, जो जिसको वो चीज़ पसंद नहीं है उसको वो चीज़ खाली नेगेटिव में दिखाई देगी, वही चीज़ यहाँ पे, पर वहाँ पे ऐसा नहीं हो रहा है। इस बिल में जो तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मैं आपको बताऊं। सबसे पहली जो चीज़ निकल के आई वो ये था, इन्होंने यहाँ पे बोला कि promotes innovation while protecting the consumer against bad actors. एक चीज़ यहाँ पे जो इनका पूरे का पूरा इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो ये थी कि यार हम crypto को कहीं भी रोकना नहीं चाहते, एक इनोवेशन का फील्ड है, लेकिन हमें यहाँ पे ये चीज़ भी समझनी है कि अगर जो कंज्यूमर है, जो नॉर्मल कस्टमर है, उनके साथ कुछ यहाँ पे चीज़ें गलत नहीं होनी चाहिए। बहुत सारे फंड क्रिएट होते हैं, उसके लिए चीज़ों को रेगुलेट करने की ज़रूरत है। इसके बाद इन्होंने इस बिल में ये चीज़ भी बात करी कि crypto को एज अ करेंसी यूज़ करना चाहिए, जो कि बहुत पॉजिटिव चीज़ है। और तीसरी चीज़, crypto को भी डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो में ऐड होना चाहिए। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस चीज़ के अगेंस्ट में हैं। यहाँ पे बोलना ये चाहता हूँ कि अगर आप अपना पोर्टफोलियो बना रहे हैं, crypto के बारे में बात नहीं हो रही है, फाइनेंशियल पोर्टफोलियो है, आप उसमें शेयर मार्केट में डाल रहे हैं, आप उसको एफडी में डाल रहे हैं, आप उसको लेट्स से म्यूचुअल फंड में डाल रहे हैं, तो आपको एक पार्ट को crypto में भी रखना पड़ेगा, अपने पोर्टफोलियो को चारों तरफ बनाना पड़ेगा। और अब टाइम है कि crypto को जो मेन स्ट्रीम, जो फाइनेंशियल सेक्टर है वहां पे ऐड किया जाए। ये टॉप लेवल पे ये जो बिल है यहाँ से निकल के आई है, सारी की सारी चीज़ें बिल में क्या थी वो बाहर निकल के नहीं आई हैं, पर इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पे ये निकल के आई हैं। कुछ लोग यहाँ पे भी ऐसे होंगे जो बोलेंगे यार कि इस बिल से हमें इतना क्या मतलब है कि हम इतना यहाँ पे इस बिल पे डिस्कस कर दें। इस बिल का इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंस इसलिए है क्योंकि हमारे वहाँ पे भी फाइनेंशियल मिनिस्टर या मैं आरबीआई के बारे में बात करूँ, कई बार ये चीज़ आई है कि हम देख रहे हैं कि बाकी कंट्रीज क्या कर रही हैं।
और पता है हमें कि यूएस जो नॉर्मली करता है, इंडिया में भी कई एक लेवल पे हम लोग भी उसी से इंस्पायर होते हैं। तो हो सकता है इस बिल की वजह से, ये एक अगेन एक चीज बोल, बोलूंगा मैं, ये बिल का ड्राफ्ट आया है, ये बिल अप्रूव नहीं हुआ है अभी तक, लेकिन एटलीस्ट इसका ड्राफ्ट आया है तो इसका कहीं ना कहीं एक इम्पैक्ट इंडिया के जो ड्राफ्ट या बिल फाइनल आए उसमें हमें देखने को मिल सकता है। उस वजह से ये बिल हमारे लिए बहुत पॉजिटिव था और बिल crypto फ्रेंडली यहाँ पे आया। इसके अलावा जो भी डिटेल्स आएंगी वो हम लोग आगे इसमें डिस्कस करते रहेंगे। अभी के लिए ओवरऑल पॉजिटिव चीज़ें यहाँ से निकल के आई हैं। इसके बाद गाइस अगली बड़ी चीज़ आई पेपाल के लिए। पेपाल में बड़े नंबर ऑफ यूज़र हैं और मुझे नहीं लगता कि आ, किसी को बताने की ज़रूरत है पेपाल क्या है। कुछ टाइम पे पहले पेपाल ने यूएस में ये चीज़ इनेबल करी थी कि वहाँ पे लोग cryptocurrency को बाय कर सकते हैं पेपाल में। पेपाल में ऑप्शन था बेसिकली crypto के थ्रू पेमेंट का। अब उन्होंने बोला है कि आपने जो पेपाल में cryptocurrency रखी है उसको आप एक्सटर्नल वॉलेट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हो। एक बड़ा अपडेट है ये भी, क्योंकि पेपाल बड़े लेवल पे यूज़ होता है और अब ये चीज़ दे देना कि जो आपने crypto रखा है उसको वॉलेट में एक्सटर्नल ट्रांसफ़र कर लो, तो जिन लोगों ने वहाँ पे यूज़ किया था उनके लिए एक पॉजिटिव चीज़ जो है ये यहाँ पे निकल के आती है। इसके बाद इस अपडेट पे हम लोग बात आएंगे, फिर हम लोग चलते हैं अगले अपडेट पे। अगला अपडेट यहाँ पे देखेंगे तो जो यूके की फाइनेंस मिनिस्ट्री है उन्होंने बोला है कि कंट्री जो है वो टेस्ट कर रही है crypto ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को ट्रेडिशनल मार्केट एक्टिविटीज में। अगेन एक पॉजिटिव चीज। लेकिन इस न्यूज में एक चीज और है, कुछ दिन पहले ही हमने न्यूज कवर करी थी जहां पे यूके की तरफ से एक नेगेटिव crypto के बारे में अपडेट आ रहा था और अब सडनली एक यू टर्न का अपडेट यहाँ पे आया है। एक चीज और है गाइस, इस अपडेट से कहीं ना कहीं ये भी लगता है कभी-कभी कि शायद एक, अगर आप देखेंगे कि एक एक्टिविटी की जा रही है कहीं ना कहीं कि लोगों को crypto से हटाया जाए, मार्केट को नीचे लेके आया जाए, बाइंग करी जाए और उसके बाद जब लोग यहाँ पे आए तो मार्केट ऊपर की तरफ जाए। इस तरीके के अपडेट्स अक्सर हमें देखने को मिलते हैं कि एक बार कुछ एक अपडेट आता है और दूसरी बार 180 के डिग्री के एंगल पे दूसरा अपडेट आता है। पहला अपडेट मार्केट को इतना नीचे लेके जाता है, पर दूसरा अपडेट जो पॉजिटिव होता है उसी चीज का वो मार्केट को उतना ऊपर वहां पे लेके नहीं जाता और वो पूरे का पूरा मैनिपुलेशन का गेम है। और वो सिर्फ इसलिए है कि जो नॉर्मल इन्वेस्टर है उनको मार्केट से हटाया जाए। अगर आप ये बाइंग देखेंगे यहाँ पे तो ये इसीलिए है कि अगर आप देखेंगे पूरे मई में ये रेड कैंडल्स यहाँ पे बन रही हैं, नॉर्मल इन्वेस्टर को भगाया जा रहा है और वो हो रहा है क्योंकि लोगों का यहाँ पे अब crypto crypto से भरोसा उठ रहा है। उस वजह से मार्केट और नीचे जा रहा है क्योंकि लोगों को लग रहा है कि यार अपना सेल आउट कर देंगे, हम निकल जाएंगे। और जैसे ही ये रीबाउंड करेगा, क्योंकि यहां पे बाइंग होगी, वहां पे बाइंग होगी, इसके बाद मार्केट रीबाउंड कर जाएगा, फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड पे बीटीसी जाएगा, नॉर्मल पब्लिक फिर से बाय करने आ जाएंगी, वो अपना जो कमाया हुआ पैसा है बहुत मेहनत से वो वहाँ इन्वेस्ट करेगी। जिसने तीस हज़ार पे, इकतीस हज़ार पे, पच्चीस हज़ार, उनतीस हज़ार, अट्ठाईस हज़ार पे बीटीसी लिया है, वो टू एक्स पे सिक्सटी, सेवेंटी, एट्टी थाउजेंड पे निकालेगा, फिर मार्केट डाउन जाएगा, नॉर्मल आदमी अपना पैसा वहां पे खोएगा, वो फिर यहाँ नीचे आएगा, फिर बोलेगा मैं crypto से निकल जाता हूँ सब बेच के, ये लोग फिर वहां पे बाई करेंगे और यही साइकिल चलती रहेगी। और यही पूरे का पूरा लॉजिक होता है पब्लिक को भगाने का और वेल्स मैनिपुलेशन यहाँ पे करने का, जो मुझे लगता है काफ़ी हद तक स्ट्रेटेजी जो इनकी यहाँ पे चल रही है, क्योंकि लोगों के दिमाग में फिलहाल के लिए यही है यहाँ पे। और अगर मैं आपको बोलूँ ये आज से नहीं है, ये सालों से चला आ रहा है मार्केट में इसी तरीके से। और अगर आप पीछे bitcoin का चार्ट उठा के देखेंगे पिछले सालों का, जो मैं आपको कई बार मैंने दिखाया है, सेम चीज़ वहां पे भी आपको देखने को मिल रही है। इसके बाद अगला अगर यहाँ पे अपडेट करेंगे, अगेन पॉजिटिव चीज़, checkout.com बड़ा पेमेंट का ये एक, अगर आप देखेंगे एक, एक तरीके से एपीआई प्रोवाइड करता है, पेमेंट मोड है यहाँ पे। इसने भी अब बोला है कि वो एक्सेप्ट कर रहे हैं मेक पेमेंट इन यूएसडीसी। तो कुल मिला के बहुत सारे पॉजिटिव अपडेट्स हैं। इन पॉजिटिव अपडेट्स की वजह से ऐसा नहीं है कि bitcoin का प्राइस हमें सडनली उस प्राइस में कुछ एकदम से पंप देखने को मिलेगा, लेकिन लॉन्ग रन पे जब एक बार मार्केट थोड़ा बेटर होगा, जो वेल्स मैनिपुलेशन चल रही है वो ख़त्म होगी और अपने तरीके से मार्केट चलने लगेगा, तब इन सब जगह पे जो बड़ा इन्वेस्टमेंट हुआ है वो हमें यहाँ पे फ़ायदा देगा। पर ये ऐसा नहीं है कि इनसे एकदम से आपको पंप देखने को मिलेगा। एक और चीज़ कल हुई यहाँ पे डूकॉन की तरफ से, अगर आप देखेंगे एक बार हम लोग देख लेते हैं, क्योंकि मैंने ना उनका जो हैंडल है इस पोस्ट के बाद से यहाँ पे देखा नहीं है, तो एक बार देख लेते हैं कि इन्होंने इसके बाद उसको इनेबल किया है या नहीं किया है। तो उनके जो ट्वीट्स थे वो सारे के सारे प्रोटेक्टेड हो गए थे, और अगर आप अभी देखेंगे तो अभी भी यही हाल। अब ये क्यों कराए इन्होंने, ये अगेन यहाँ पे पता नहीं कि इसके करने के पीछे की इनकी क्या मंशा थी। पर अगेन लूना का बहुत ज़्यादा फट क्रिएट हुआ और इनकी अब कोई भी एक्टिविटी जो है वो लूना में यहाँ पे एक और फट की तरफ क्रिएट कर देती है, लोग अगेन पैनिक हो जाते हैं। पर ट्वीट किसी का अपने आप को प्रोटेक्टेड करना या नहीं करना, इससे मुझे नहीं लगता कोई फड वाली या कोई परेशानी वाली बात है। हो सकता है ओवर ऑफ टाइम पीरियड बाद इसको जो है ये रिजॉल्व कर दे। तो गाइस अभी तक के यही यहाँ पे अपडेट थे। ये अपडेट डेफिनेटली हम लोग देखेंगे और मुझे उम्मीद है कि इस एक अपडेट की वजह से इंडिया के अंदर भी चीज़ें जो हैं उनमें चेंज आता हुआ हमें दिखेगा। एटलीस्ट प्रेजेंट किया है, अप्रूव होगा नहीं होगा ये तो आने वाले टाइम में हमें पता चलेगा। पर एक मुझे लगता है कि जो इंडिया के लॉ मेकर हैं उनको भी कहीं ना कहीं यहाँ से इंस्पायर होना चाहिए या समझना चाहिए कि किस तरीके से हम एक बेटर बिल जो है लेके आ सकते हैं। आप लोगों का गाइस क्या ओपिनियन है ओवरऑल वीडियो के लिए आज का जो हमारा है, जो पॉइंट्स मैंने बताए हैं आपको, वो भी एक बार ज़रूर आपका जो फीडबैक होगा वो ज़रूर वहाँ पे एक बार दीजिएगा। तो गाइस ये था हमारा आज का अपडेट। इसके अलावा जो भी दिन भर के अपडेट रहेंगे वो हम लोग टेलीग्राम पे बात करते रहेंगे। इसके अलावा कई दिनों से मैंने आपको बोला है कि कौन सा प्लेटफॉर्म मैं यूज़ करता हूँ crypto के लिए, एनालिसिस समझने के लिए। उसका अगर आज दिन भर में सब कुछ सही रहा, कुछ और बाहर की न्यूज़ नहीं आई, तो इवनिंग में हम लोग एक डेडिकेट वीडियो करके उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो ये था गाइस आज का वीडियो। पसंद आया आपको इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम मेरा वीडियो देख रहे हैं, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और सारे अपडेट्स के लिए टेलीग्राम का चैनल भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा। Thank you friends.